हेलो लर्नर्स, आज हम बात करेंगे Berlo's model of communication में, जिसमें एक सोर्स है, एक मैसेज है, एक चैनल है और एक रिसीवर है। सोर्स में देखा जाएगा कि उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, उसका एटीट्यूड कैसा है, उसका नॉलेज कैसा है, उसका कल्चर कैसा है, ठीक है। मीन्स सोर्स या सेंडर वो होता है जो कोई इन्फॉर्मेशन को भेज रहा है, ठीक है। फिर जो इन्फॉर्मेशन भेज रही है मीन्स जो मैसेज जो है वो दिया जा रहा है उसमें क्या आ जाएगा, कौन से एलिमेंट्स हैं, क्या स्ट्रक्चर है, क्या कंटेंट है, क्या कोड रहेगा। थर्ड आएगा हमारा चैनल, किस चैनल के थ्रू जो है वो मैसेज जो है वो दिया जा रहा है। उसमें seeing, hearing, touching, smelling, tasting, ये सब चीज़ें जो है वो चैनल में आती हैं। और लास्ट है हमारा रिसीवर, मीन्स जो मैसेज को रिसीव कर रहा है, तो उसमें अंदर क्या चीज़ें आएंगी, कम्युनिकेशन स्किल कैसा है, एटीट्यूड कैसा है, नॉलेज कैसा है और कल्चर कैसा है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन के सबसे ज़रूरी क्या है, सेंडर या सोर्स, मैसेज, फिर चैनल और लास्ट में रिसीवर।